देश की राजधानी दिल्ली एक बार फिर आतंकियों के रडार पर है। दहशतगर्द दिल्ली पर पैनी नजर गड़ाए बैठे हैं, जिसके मद्देनजर खुफिया एजेंसियों ने दिल्ली में हाई अलर्ट जारी किया है। खुफिया एजेंसियों की ओर से कहा गया है कि आतंकियों के निशाने पर दिल्ली के भीड़-भाड़ वाले इलाके हैं, वे बड़े हमले की साजिश रच रहे हैं। अलर्ट के बाद मेट्रो, बस स्टेशन पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। ऐसे होटलों और दूसरी जगहों के नजदीक सतर्कता बढ़ा दी गई है जहां विदेशी सैलानियों की मौजूदगी रहती है। अलर्ट के मुताबिक आतंकियों का एक ग्लोबल ग्रुप हमला करने की कोशिश में है। यह ग्रुप लंबे समय से दिल्ली में हमले की फिराक में है। अलर्ट के बाद सुरक्षा एजेंसियों को मुस्तैद कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि आतंकी दिल्ली में नई तरह से हमला कर सकते हैं। आईडी, भीड़भाड़ वाले इलाकों में वाहन से टक्कर मारकर या छोटे हथियारों से हमला किया जा सकता है। आपको बता दें कि साल भर के दौरान आतंकियों ने हमलों की रणनीति बदली है। पिछले साल फ्रांस के नीस शहर में एक ट्रक से हमला किया गया था। आतंकियों ने भीड़भाड़ वाले इलाके में लोगों को ट्रक से रौंद दिया था। इसे लोन वुल्फ अटैक कहा जाता है। दुनिया के आतंकियों को उस तरह के हमलों के लिए उकसाया भी गया था। तो देश की राजधानी पर एक बार फिर आतंकी हमले का खतरा मंडरा रहा है। बताया जा रहा है कि आतंकी आईडी से यहां हमला कर सकते हैं और इस अलर्ट के बाद से ही दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। देखते रहिए DB live.